Thrombocytopenia, जिसे लो प्लेटलेट काउंट की समस्या भी कहा जाता है, इसमें प्लेटलेट काउंट कम हो जाता है। तो प्लेटलेट काउंट का कम होना क्या है, इस बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। खून हमारा कई तरह की कोशिकाओं का बना होता है और ये कोशिकाएँ प्लाज्मा नामक द्रव में तैरती है। खून का एक बड़ा हिस्सा प्लाज्मा ही होता है और ये मुख्यतः पानी से बना होता है। रक्त कोशिकाएँ तीन तरह की हो सकती है जो खून में उपस्थित रहती है। इनमें शामिल है एरिथ्रोसाइट्स, ल्यूकोसाइट और थ्रोम्बोसाइट, अर्थात लाल रक्त कोशिकाएँ, सफ़ेद रक्त कोशिकाएँ और प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स का ही दूसरा नाम है थ्रोम्बोसाइट्स, जिसकी वजह से Thrombocytopenia यहाँ पे हम टर्म यूज़ करते हैं। जब आपकी त्वचा घायल या फट जाती है तो प्लेटलेट्स आपस में चिपक जाते हैं और ब्लीडिंग रोकने के लिए थक्के बनाते हैं। जब आपके रक्त में पर्याप्त प्लेटलेट नहीं होते हैं तो आपके शरीर में थक्का खून का नहीं बनता है। जब भी चोट लगती है तो खून का थक्का बनाने का काम, अर्थात ब्लीडिंग को रोकने का काम प्लेटलेट्स ही किया करते हैं। कई तरह की मेडिकल कंडीशन के कारण ये थ्रोम्बोसाइट्स प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं, जिसे Thrombocytopenia की सिचुएशन कहा जाता है। कुछ मामलों में लक्षण Thrombocytopenia के काफ़ी गंभीर हो सकते हैं और गंभीर ब्लीडिंग के रूप में ये दिखाई देते हैं। यदि इसका इलाज नहीं किया गया तो संभवतः कि यह जानलेवा भी हो सकता है। Thrombocytopenia अर्थात प्लेटलेट्स की संख्या में कमी होने पर आपको कई तरह के लक्षण महसूस हो सकते हैं। गर्भावस्था के कारण प्लेटलेट्स की संख्या में मामूली गिरावट आना एक आम बात है, जबकि प्लेटलेट्स की संख्या अगर नॉर्मल कंडीशन में कम हो गई है तो इसमें आपको कई सारे लक्षण मिलेंगे, जिनमें शामिल है शरीर पर अलग-अलग तरह के निशान दिखना, जैसे शरीर पर लाल रंग के, भूरे रंग के या जामुनी रंग के छोटे-छोटे दाने या निशान दिख रहे हों, जिसे प्यूरप्यूरा भी कहा जाता है। तो ये प्लेटलेट्स की संख्या में कमी का एक महत्वपूर्ण लक्षण हो सकता है। नाक से खून आना, मसूड़ों से अक्सर खून आना, लंबे समय से घावों से खून बहना या इसका ना रुकना, चोट लगने पर लगातार खून बहते रहना, ये सब प्लेटलेट की संख्या की कमी के लक्षण हैं। लंबे समय तक अगर मासिक धर्म में अधिक स्राव हो रहा है, रक्त स्राव ज़्यादा हो रहा है, ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही है, तो भी ये Thrombocytopenia का सिम्टम हो सकता है। मलाशय से खून आना, मल से खून आना, पेशाब में खून आना, ये सब Thrombocytopenia के ही लक्षण हैं। आंतरिक रक्त स्राव मतलब शरीर के अंदर अगर ब्लीडिंग होती है तो मूत्र में खून आ सकता है, मल में खून आ सकता है, गहरे लाल रंग की खून की उल्टी हो सकती है। ये सीवियर कंडीशन को शो करता है, ये, ये दिखाता है ऐसी सिचुएशन अगर हो रही है तो तुरंत आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है, क्योंकि इस कंडीशन में प्लेटलेट्स की संख्या बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है और ये आपके लिए जानलेवा हो सकता है। कई मामलों में सिर दर्द और तंत्रिका तंत्र से संबंधित समस्याएं भी महसूस होती है, जिसके, जिसका, जिसका कारण होता है कि मस्तिष्क के अंदर रक्तस्राव हो रहा है। तो अगर ऐसी सिचुएशन है तो ये बहुत ही डेंजरस केस है। ऐसे कंडीशन में तुरंत ही आपको नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए।